दोस्तों नमस्ते, मैं हूं आपके साथ अजीत यादव। आज हम इस वीडियो में जानेंगे राधा रानी की मृत्यु कैसे हुई और भगवान श्री कृष्ण ने क्यों अपनी बांसुरी को तोड़ दिया। तो चलिए जान लेते हैं। Radha Krishna के प्रेम की आज भी दुनिया मिसाल देती है। भले ही इन दोनों का विवाह नहीं हो सका, लेकिन फिर भी इनके प्रेम को अटूट माना जाता है। कई लोग ये भी सवाल उठाते हैं कि श्री कृष्ण ने राधा से शादी क्यों नहीं की और श्री कृष्ण के वृंदावन से चले जाने पर राधा का क्या हुआ, उन्होंने अपना जीवन कैसे काटा। हिंदू धर्म ग्रंथों में कहा गया है कि जब राधा की मृत्यु हुई तब भी श्री कृष्ण उसके पास मौजूद थे। राधा के देह त्यागने के बाद श्री कृष्ण ने अपनी बांसुरी तोड़ दी थी और फिर कभी भी बांसुरी नहीं बजाने का प्रण लिया था। लेकिन उन्होंने आखिर अपनी बांसुरी क्यों तोड़ी? राधा और श्री कृष्ण बचपन के साथी थे और वे एक दूसरे से अटूट प्रेम करते थे। लेकिन एक समय ऐसा भी आया जब इन्हें एक दूसरे से अलग होना पड़ा। श्री कृष्ण कंस का वध करने के लिए मथुरा को रवाना हुए थे, तब उन्होंने जल्द ही वापस आने का वादा किया था। राधा ने काफी दिनों तक श्री कृष्ण का इंतजार किया, लेकिन श्री कृष्ण नहीं आए। राधा के घर वालों ने उनकी शादी किसी यदुवंशी से करवा दी। विवाह के बाद राधा अपनी जिम्मेदारियां तो निभा रही थी, लेकिन उनका प्यार श्री कृष्ण के लिए कभी नहीं हुआ। लेकिन उनका प्यार श्री कृष्ण के लिए कभी कम नहीं हुआ। दूसरी तरफ श्री कृष्ण का विवाह भी रुक्मिणी से हो गया। कंस सहित अनेक राक्षसों का वध करने के बाद श्री कृष्ण ने द्वारिका को अपनी राजधानी बना ली और वहीं रहने लगे। इसलिए कृष्ण को द्वारिकाधीश भी कहा जाता है। अपने सभी कर्तव्यों से मुक्त होने के बाद राधा एक बार श्री कृष्ण से मिलने के लिए द्वारिका नगरी चली गई। वहां पहुंचने पर राधा को श्री कृष्ण के विवाह की जानकारी मिली। बावजूद इसके वे दुखी नहीं हुई। द्वारिका में श्री कृष्ण के सिवाय राधा को कोई नहीं जानता था। श्री कृष्ण ने जैसे ही राधा को देखा, उनकी खुशियों का ठिकाना नहीं रहा। तब वे जब मन होता कृष्ण के दर्शन कर लेती और वो उन्हीं के महल में रहने लगी। राधा अब उनके महल में रहकर जिम्मेदारियां भी संभालने लगी थी। श्री कृष्ण के करीब रहने के बावजूद राधा उनसे आध्यात्मिक जुड़ाव महसूस नहीं कर पा रही थी।
इसलिए उन्होंने महल से दूर जाने का निर्णय लिया। राधा अब द्वारिका से दूर जाकर रहने लगी। समय के साथ साथ राधा का स्वभाव भी कमजोर पड़ने लगा। जब उनका अंतिम समय नजदीक आ गया था, ऐसी परिस्थितियों में श्री कृष्ण उसके पास पहुंच गए। श्री कृष्ण ने राधा से उनकी मनोकामना पूछी। तब राधा ने उनसे आखिरी बार बांसुरी बजाने को कहा। राधा के कहने पर श्री कृष्ण ने कई दिनों तक लगातार बांसुरी बजाते रहे। बांसुरी की धुन सुनते सुनते ही राधा ने अपना शरीर त्याग दिया। राधा की मृत्यु के बाद श्री कृष्ण के दुख का सीमा नहीं रहा। वो इस बात को अच्छी तरह जानते थे कि उनकी बांसुरी राधा को बहुत प्रिय थी। ऐसे में राधा के शरीर त्यागते ही उन्होंने अपनी बांसुरी तोड़कर झाड़ियों में फेंक दी और फिर कभी बांसुरी नहीं बजाने का प्रण ले लिया। तो मित्रों, ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में अपनी राय ज़रूर देना। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। फिर मिलेंगे किसी और नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।